दोस्तों 30 जनवरी 1948 शाम को पाँच बज के सत्रह मिनट पर दिल्ली के बिरला हाउस में गांधी जी की तीन गोली मार के हत्या कर दी जाती है nathuram godse के द्वारा। Mahatma Gandhi father of the nation, Gandhi ji का एक अहम भूमिका रही है भारत को आज़ाद कराने में। गांधी जी के बारे में पढ़ना, समझना या लिखना ये सिर्फ भारत तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया में गांधी जी के बारे में कहा जाता है और समझा जाता है। भारत में दो तारीख ऐसी है जब शहीद दिवस मनाया जाता है, एक 30 जनवरी जब गांधी जी की हत्या हुई और दूसरी 23 मार्च जब ग्रेट भगत सिंह शहीद हुए। पर दोस्तों अगर मैं आपको ये बताऊं कि गांधी जी के असैसिनेशन से पहले ही गांधी जी को अपने मरने का आभास हो गया था, तो आपकी प्रक्रिया क्या होगी? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषभ सिंह और आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे the last 24 hours of Mahatma Gandhi और इतिहास की कुछ ऐसी घटनाओं को जानेंगे जो शायद आपको ना पता हो। 29 जनवरी 1948 गांधी जी की हत्या से एक दिन पहले एक गांव से कुछ लोगों का ग्रुप आता है जो अपना सब कुछ गंवा बैठे थे कम्युनल क्लैशेस के दौरान। वो सभी मेंबर्स गांधी जी पे ब्लेम लगाते हुए कहते हैं कि उनके साथ जो भी हुआ वो आपके वजह से हुआ, जिसके बाद गांधी जी काफ़ी डिस्टर्ब हो जाते हैं और जब वो प्रेयर मीटिंग की तरफ चल रहे होते हैं वो अपनी ग्रैंड नीस मनुबेन से कहते हैं कि ये जो लोग रो रहे थे मेरे सामने ये भगवान की आवाज़ है और इसे हमें एक डेथ वारंट की तरह समझना चाहिए। और ये सिर्फ एक इंसिडेंट नहीं है दोस्तों जब गांधी जी को अपनी डेथ का थॉट आया हो। अगले दिन यानी कि 30 जनवरी 1948 जब वो सुबह उठते हैं तो उन्हें बहुत ज़्यादा कफ था, जिसके बाद मनुबेन उनकी ग्रैंड नीस गांधी जी को पेनिसिलिन की दवाई देती हैं जो उस वक्त सबसे पोटेंट एंटीबायोटिक थी, बट गांधी जी दवाई लेने से मना कर देते हैं और वो मनुबेन से कहते हैं कि अगर मैं कोई भी बीमारी से मरा, चाहे वो जितनी ही बड़ी हो या जितनी ही छोटी हो, आप यानी कि मनुबेन सबको ये बताएंगी कि मैं महात्मा नहीं था, तभी मेरी आत्मा को शांति मिलेगी। और अगर मेरी डेथ बॉम्ब ब्लास्ट से होती है या मेरी छाती पे गोलियां लगती हैं और अगर उस वक्त मेरी ज़बान पे भगवान का नाम आए, तभी आप लोगों से कहेंगी कि मैं असल में महात्मा था और तभी वो चीज़ भारत के लोगों को बेनिफिट करेगी। और ये इंसिडेंट खुद मनुबेन ने अपनी book the last glimpse of Bapu में बताई है। दोस्तों गांधी जी ने बॉम्ब ब्लास्ट वाली बात इस वजह से कही थी क्योंकि 20 जनवरी 1948 को उनके घर पे बॉम्ब ब्लास्ट करके उनको मारने का प्लान प्लॉट किया गया था जो कि फेल हो गया था, जिसके बाद पुलिस उनको सिक्योरिटी कवर देना चाहती थी, पर गांधी जी ने सिक्योरिटी के लिए भी मना कर दिया था और उन्होंने कहा कि जो लोग आज़ादी के लिए सिक्योरिटी कवर लेके चलते हैं उनको जीने का हक नहीं होना चाहिए। अब ये बात गांधी जी ने क्यों कही थी, इस पे कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि गांधी जी पार्टीशन के बाद इतना दुखी हो गए थे कि वो जीना ही नहीं चाहते थे। पर गांधी जी के मना करने के बावजूद भी पुलिस बिरला हाउस के एरिया पे तैनात थी, पर गांधी जी ने किसी भी विजिटर की चेकिंग के लिए मना कर दिया था पुलिस को। दोस्तों एक और इंसिडेंट हुआ था जहां पे गांधी जी ने फिलोसॉफिकल हिंट दिया था अपनी डेथ का। उनको सेकेंड फरवरी 1948 को वार्धा विजिट करना था, जिसपे मनुबेन ने गांधी जी से पूछा कि आप महाराष्ट्र जा रहे हैं सेकेंड फेब को, जिसपे गांधी जी ने कहा कि कौन जानता है कि कल क्या होगा।
30 जनवरी 1948 शाम को 4 बजे सरदार वल्लभ भाई पटेल गांधी जी से मिलने आते हैं और वो अपने डिस्कशंस के दौरान गांधी जी को ब्रीफ कर रहे होते हैं प्रेजेंट सिचुएशन के बारे में कि किस तरीके से चीज़ें बेहतर हो सकती हैं भारत में, और साथ में ही वो अपने और जवाहरलाल नेहरू के कुछ डिफरेंसेस को भी बता रहे थे। 4 बजे से जो डिस्कशन शुरू हुआ वो 5 बजे तक चला। अब हर शाम 5 बजे गांधी जी प्रेयर मीटिंग करते थे, जहां वो आम जनता के साथ कोई रिलीजियस बुक पढ़कर प्रेयर करते थे। पर 30 जनवरी को सरदार वल्लभ भाई पटेल के साथ डिस्कशन करने में वो थोड़ा लेट हो गए, जिसमें मनुबेन ने घड़ी की तरफ इशारा करके गांधी जी को बताया कि 5 से ऊपर हो गए हैं और प्रेयर मीट का टाइम हो चुका है। जिसपे गांधी जी मनुबेन से कहते हैं कि अगर नर्स सही टाइम पे पेशेंट को दवाई नहीं देगी तो पेशेंट मर सकता है। दोस्तों, जब गांधी जी सरदार वल्लभ भाई पटेल के साथ मीटिंग कर रहे थे, उसी दौरान काठियावाड़ से दो लीडर्स आते हैं गांधी जी से मिलने के लिए, जिसके बारे में मनुबेन गांधी जी को बताती हैं और जिस पे गांधी जी कहते हैं कि उन दोनों लीडर्स से मीटिंग प्रेयर के बाद होगी अगर वो जिंदा रहते हैं तो। और वो मीटिंग कभी हो ही नहीं पाई, क्योंकि जैसे ही प्रेयर मीट के लिए गांधी जी जा रहे होते हैं, nathuram godse वहां मौजूद था और वो बिल्कुल गांधी जी के सामने आता है। nathuram godse गांधी जी का पैर छूने की कोशिश करता है, जिसपे मनुबेन उसको रोकती हैं और nathuram godse मनुबेन को धक्का मार के अपनी पिस्टल से 3 गोलियां चलाकर पाँच बजकर सत्रह मिनट पर गांधी जी की हत्या कर देता है, जिसके बाद नवंबर 1949 में nathuram godse को फांसी की सज़ा दी जाती है। तो दोस्तों, ये था पूरा वीडियो कि कैसे गांधी जी के Last 24 hours रहे थे। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को अपने फेलो एस्पिरेंट्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव लेक्चर्स मैं लाता रहता हूँ। Till then, this is Rishabh Singh signing off. जय हिंद, जय भारत।